आपको सीधे लिए चल रहे हैं Hardoi में, जहां हमारे संवाददाता शोभित सिंह मौजूद हैं। वे मतदाताओं से सीधी बात कर रहे हैं और वहां की सुरक्षा व्यवस्था से लेकर सारी जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं।
गदाईपुर के मतदाताओं का क्या है हाल और वो किस मुद्दे पर अपना वोट करेंगे, इस पर हम जानने के लिए वहां आज मौजूद हैं और उनसे बात करेंगे कि क्या बात है। जी जी, पहले अपना नाम बताइए।
छोटे लाल।
आप आज मत करने आए हैं, आपका पहला मुद्दा क्या है?
जी। हमें गायन की परेशानी है।
गाय की?
हाँ।
तो आपने कभी आपने क्षेत्रीय विधायक से नहीं कहा?
नहीं कहा हमने।
क्यों नहीं कहा?
क्यों कहा अब तो क्या कहें, यही तो बोलते हैं कि हम बहुत परेशान हैं गाय से।
तो सिर्फ और सिर्फ आपका मुद्दा है वो आवारा पशु, और कोई मुद्दा है?
जी बहुत ज़्यादा है। खेत में गेहूँ होने नहीं देती हैं।
जी तो जी जी
जी। हाँ। हाँ बारात।
हेलो।
हाँ बताइए बताइए बताइए।
मेरे गांव में मुद्दा ये है कि गायों की परेशानी है और बारात की गरीब जनता की बारात आने की बहुत दिक्कत है, बारात नहीं रुक पाती है। अब कई एक समस्या गरीब लोगों को अभी कुछ नहीं, बहुतों को लेटरीनें नहीं मिली हैं, बहुतों के मकान टूटे फूटे पड़े हैं, कॉलोनी भी नहीं मिली है।
तो कुछ कुछ लोग कह रहे हैं कि विकास के नाम पर, तो विकास विकास के नाम पर वोट देंगे?
विकास के नाम से, हाँ हाँ।
तो आपकी प्राथमिकताएं क्या रहेंगी अपने क्षेत्रीय नेता से?
नेता से हमारी यही इच्छा है कि हमारे ग्राम सभा की कार्रवाई करी जाए और जो काम है वो किया जाए, विकास किया जाए।
अच्छा, विकास विकास किया जाए। तो ये थे गदाईपुर के मतदाता जिन्होंने अपने मन की बात कही है, और कुछ और मतदाता हैं जिनसे हम जानेंगे कि क्या उनके मन की बात है। जी जी भैया, नाम बताओ अपना।
नाम शिवम सिंह है।
आप जो आज मतदाता आप हो रहा है मतदान, उसके सबसे पहले आप अपनी प्राथमिकता बताइए, आपका मुद्दा क्या रहेगा?
जी। बेरोज़गारी, किसान किसानों को जो दिक्कत हुई उससे में सुधार हो।
बेरोजगार। तो आप मतदान मतदान तो करेंगे, लेकिन आप जो क्षेत्रीय विधायक हैं उनसे बेरोजगारी से लेकर के चाहे वो आवारा पशु हों, तो आप मुद्दा उनको उनके सामने रखेंगे?
बिल्कुल रखेंगे।
कभी आपने पहले नहीं रखा क्या?
मैंने पहले भी रखा लेकिन उस पर कुछ काम हुआ ही नहीं।
जी, सबसे पहले नाम बताओ, आपका मुद्दा क्या है?
कमलेश सिंह। विकास।
विकास के नाम पे आप वोट दे रहे हैं, तो आपके क्षेत्र की कोई समस्या है?
नहीं कोई समस्या नहीं विकास हो रहा है जी।
जी जी, अपना नाम बताओ।
हमारा नाम शिवकांत सिंह।
किस मुद्दे पे आप वोट कर रहे हैं?
विकास के।
विकास के। तो हालांकि कुछ मतदाता हैं जिन्होंने साफ तौर पे कहा है कि हम सिर्फ और सिर्फ विकास के नाम पर वोट कर रहे हैं। सहायता केंद्र भी बनाया गया है जहां मतदाताओं को कोई परेशानी ना हो। यहां पर एक व्यक्ति बैठे हैं, हम उनसे जानेंगे कि इस सहायता केंद्र का मतदाताओं को किस प्रकार का लाभ मिल रहा है। जी भाई साहब, अपना नाम बताइए पहले।
जी, मेरा नाम अतुल द्विवेदी।
जी, तो ये
मैं यहीं पूर्व माध्यमिक विद्यालय में निदेशक के पद पर तैनात हूँ और यहाँ बी एल ओ।
अच्छा, तो ये सहायता केंद्र बनाया गया, इससे मतदाताओं को कितनी सहायता मिल रही है?
सहायता ये है, जैसे इनकी पर्ची अर्ची नहीं पहुँची या छूट गया है या जिनको नाम नहीं मिल रहा है तो उनकी सहायता के लिए यहाँ पर डेस्क सीट बना रखा है तो उनको इसी प्रकार से मदद हम लोग दे रहे हैं।
तो आप सुबह सात बजे से शाम छः बजे तक बैठेंगे?
जी जी। हाँ हम सुबह साढ़े छः बजे आ गए हैं और हम शाम को ही पोलिंग पार्टी जाने के बाद विद्यालय बंद करके तब घर जाएँगे।
सिर्फ आप ही यहाँ पे बैठेंगे या कोई और बैठे?
नहीं नहीं हमारे साथ और भी हैं दूसरी दूसरी भी
अच्छा अच्छा, आप भी बैठी हैं। क्या नाम है?
हाँ हम बैठे हैं। हमारा रामकली है। हाँ हाँ आंगनबाड़ी में है।
राम कली। अच्छा अच्छा।
हाँ हम भी लोग।
हमारे साथ कुछ महिला मतदाता हैं और जिन्होंने अपने आज पहले मताधिकार का प्रयोग किया है, उनके मन की हम बात टटोलने का प्रयास करेंगे। हालांकि उन्होंने किस मुद्दे पर अपना ये आज पहला मत किया है। जी नाम बताओ अपना।
सीमा।
आज आपने मत का प्रयोग किया है, आपका मुद्दा क्या है?
विकास।
जी नाम बताओ।
मीनू।
मुद्दा क्या है आपका?
विकास क्षेत्र।
जी जी, आपका नाम?
मोनी।
अच्छा, मुद्दा क्या है आपका जो आपने मत, मत का प्रयोग किया?
विकास।
सिर्फ और सिर्फ विकास। मतदाता अपना पूरा जोर दिखा रहे हैं क्योंकि लोकतंत्र में मतदाताओं की अहम भागीदारी है। कुछ जो यहाँ के कर्मी हैं उनसे हम बात करेंगे क्योंकि यहाँ पर जो कोविड नाइन्टीन के नियमों का पालन हमें साफ तौर पे दिखाई दे रहा है। जी जी, हम इनसे बात करेंगे। जी आपका नाम क्या है?
प्रतिमा सिंह।
अच्छा, ये जो ग्लव्स हैं उसके बाद में मास्क।
हाँ मास्क थोड़े थे वो मैंने बाँट दिए।
कितने थोड़े थे?
सौ थे के दो जने के बीच। पचास हमको मिले थे पचास इनको।
तो फिर अब आप कोविड नाइन्टीन के नियमों का पालन हो रहा है, आप सिर्फ मास्क सौ कैसे काम चलेगा?
अब हम क्या करें बताएँ हमको जो कुछ मिला हमने दे दिए आके।
किसने दिए थे आपको?
वहाँ डॉक्टर बावन में।
तो आपके जो उच्चाधिकारी हैं उनसे आपने कहा नहीं?
कहा था कहने इतने इतने ले जाओ।
अच्छा, तो ये थे जिन्होंने कहा है कि जी आपकी यही समस्या है?
यही समस्या मेरी है।
तो तो ये थे कोविड नाइन्टीन, शायद यहाँ के जो लोकल कार्यकर्ता हैं इन्हें जिम्मेदारी दी गई थी कोविड नाइन्टीन के नियमों का पालन कराने के लिए। हालांकि इनका साफ तौर पे कहना है कि मास्क हमें थोड़े मिले।
ऋषिपाल सिंह।
अच्छा, तो मुद्दा क्या रहेगा?
मुद्दा मेरा यही है कि गायों की समस्या है जिससे हमारे यहाँ के किसान बहुत परेशान हैं। कई एक तो खेत के खेत चर गए हैं। दूसरी बात बेरोजगारी इतनी है, कुछ लोग नौकरी न होने से तीन साल से लोग ओवरएज हो गए हैं, उनके लिए भी कोई नौकरी नहीं मिली है। बेरोजगार हैं सब लोग, परेशान हैं, कोई विकास नहीं है। लोग अगर जाते हैं विकास के लिए कहते हैं किसी विधायक से या किसी से कुछ नहीं होता है, सब ऐसे का, कागज़ से काम पूरा कर दिया जाता है।
तो अब तो यहाँ पर मतदान का आज समय है, उसके बाद में सरकार बनेगी, ये तो सरकार की बात की बातें हैं।
हाँ हाँ
लेकिन आज ये जो है आपका मुद्दा है वो सिर्फ बेरोजगारी और आवारा पशु ही है।
हाँ। बस हाँ, आवारा पशु है, बेरोजगारी, सरकार बदलाव हो तभी ये सुधार होगा।
तो आप सरकार का सरकार का बदलाव चाहते हैं?
जी, हम बदलाव चाहते हैं सरकार का, तभी विकास होगा।
जी। मतदाताओं के जो उत्साह है वो देखने को काफ़ी मिल रहा है। कई बूथों पर तो का, काफ़ी भीड़ हमें देखने को मिली, लेकिन कई बूथ हमें ऐसे मिले जहां पर बिल्कुल ही सन्नाटा छाया हुआ है। हम आपको दिखा रहे हैं विकास क्षेत्र बावन के जटौली पोलिंग बूथ पर, जहां पर कुछ एक दो मतदाता हैं जो अपने मत का प्रयोग कर रहे हैं। उसके अलावा कहीं भी मतदाता हमें नहीं दिख रहे हैं। आखिर इसकी वजह क्या है, क्या उसके पीछे के तथ्य हैं जिससे मतदाता अभी जागरूक नहीं हुए हैं? हालांकि जिला प्रशासन समय-समय पर मतदाताओं को जागरूक करने के लिए कई तरह के कैंपेन चलाता है, लेकिन इस बूथ पर हमें जिस तरीके से मतदाताओं का जो उत्साह देखने को नहीं मिल रहा है, उससे हम साफ तौर पर कह सकते हैं कि मतदाता जो वो मतदाताओं को जो प्रचार करने का जो तरीका था वो शायद वहाँ तक नहीं पहुँचा है, जिससे मतदाता आज यहाँ पर हमें दिख पाता।
खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, देखते रहिए Janpravad. नमस्कार।